शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। माता पिता की स्मृति में ग्रामीण क्षेत्रों में खेत में काम करने वाले परिवार को धान्य कीट का किया वितरण। corona वायरस के प्रकोप ने ग्रामीण क्षेत्रों में खेत में काम करने वाले कामगार वर्ग के लिए एक बड़ा संकट पैदा कर दिया। इस कारण पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग ने गोपी किशन बंग और दिवंगत मां देवकाबाई बंग की स्मृति में सैकड़ों जरूरतमंद परिवारों को धान्य कीट का वितरण किया। सरकार ने corona वायरस के प्रसार को रोकने के लिए इकतीस मई तक का लॉकडाउन किया है, जिस कारण रोजगार मिलना बंद हुआ है। अपने परिवारों को दो वक्त की रोटी खिला पाना मुश्किल हो गया है। ग्रामीण इलाकों में कृषि मुख्य व्यवसाय है, इसलिए उन खेत में काम करने वाले मजदूरों के लिए एक बड़ा संकट बना हुआ है। बाजार पूरी तरह से खुले नहीं है और खुले हैं तो भी सामान खरीदी करने पर पैसे नहीं है। ये गरीब परिवार के बारे में सोचकर पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग ने अपने पिता स्वर्गीय गोपी किशन बंग और मां स्वर्गीय देवकाबाई की याद में कान्होलीबारा, खड़की, गांधी खापरी, घोड़ाघाट, अंजगांव, ढोकड़ा, सवली बीबी, लखमपुर का दौरा किया। पीपलधारा, भीमनगर, देवली, पेंडारी, कजली और अन्य गांवों में सैकड़ों जरूरतमंद परिवारों को दैनिक जरूरतों की किट दी। इनमें चावल, आटा, अरहर की दाल, मीठा तेल, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, मसाले, साबुन आदि शामिल है। सामाजिक दूरी रखते हुए सरकार के नियमों का पालन करते हुए दिवंगत गोपी किशन बंग विद्यालय देवली, पेंडारी और स्वर्गीय देवकीबाई बंग हाई स्कूल कान्होलीबारा के परिसर में वितरण किया गया। पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, जिला परिषद सदस्य दिनेश रमेश चंद्र बंग, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी तालुका अध्यक्ष प्रवीण खाड़े, महेश बंग, कान्होलीबारा के उप सरपंच प्रशांत गावले, मुख्याध्यापक पुरुषोत्तम काटोले, शशिकांत मोहिते, नितिन तुपेकर उपस्थित थे। इस कार्य को सफल बनाने के लिए कई लोगों ने कड़ी मेहनत की है। INBCN NEWS के लिए हिंगना से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पांसी की रिपोर्ट।